देशा आते वदेशा विच बास दे वीरो पहणू सत्ष्रियकाल मैं कुलदीप सेंग तो अड़े नाड इतिहास दे कुझ पन्या विच्चू सड़ी मान मते इतिहास आते कुझ दुख दाई गल्ना दा जिकर कर लग गया हाँ सड़ी नाड बहुत कुझ होया और उन्ना विच्चू मैं कुझ के करना तो अड़े नाड साजिया कर लग गया हाँ जेडिया के अजकल हिंदुस्तान दे इतिहास विच ना तक इस्ते दसिया जन्दिया हाँ और ना ही उत्वनू जान देन वास्ते जा जानन वास्ते एहो जी या गल्ना तो प्रहेज किता जानता है इन अगल्ना विच तो सी पहला गुरु गोविन सिंग साहब जी दे 1708 विच जोती जोत समोन तो बाद दे इतिहास बारे जानू कर दे है उस तो बाद गुरु साहब जी दे जानतो बाद बाबा बंदा सिंग भादर जी ने सरहंद फते कीती पंजाब वाले दर आई उन्ना दिना विच जोतो बाबा बंदा सिंग जी बहादर पंजाब विच मार के मार रहे सन ता उस वेले चेड़े हिंदू राजे सन उन्ना ने पूरी वाल आई के सिक किसे भी तरह राज ना लैसकन। ये साड़े नाल उदों भी होया चेड़ो गुरू साइब चोवदा लड़ाईयां विच्चों बारा लड़ाईयां बारा जंगां पहाडी राजे नाल गुरू साइबनों लड़निया पहियां। ये पहाडी राजे कौन सन पहाडी राजे ओ सन जेड़े हिंदू राजपूत राजे सन जेड़े हिंदू राजे सन इना ने साड़े नाल तोखे कितें। तो दुश्मना वांगू ऐ हमेशा चड़के आये। जे कर एहे राजपूत राजे बाराँ साल मुभप करनाा। बाराँ जंगाना चड़के होँदे। त आज सिखर आज़ा़ जड़ियां सिमा मंहाने सान। उदर चीन दे नाल मिलने सान। उदर इरान दे नाल मिलनी असान, उदर अधर दखनी हिंदोस्तान तक लगनी असान, पर एक कुछ ना होया, समा बीतदा गया, और सिख राज स्थापत होया, जदो महाराजा रणजी सिंग ने राज स्थापत कीता, उस तो पहला मिसला ने अपने एरिये कठे कीते, अपने कुछ छोटे एरिये दे विच उना ने कभजा कीता, इस तना कई मिसला कभजा कर दिया गया, एक दिन सारे बैठके एकठे होये, उना ने राज से खड़ाईदा एलान कर दिता, पावे के पबाबंदा सिंग भादर अते होर सिंगा नू, बहुत तंगिया चलनिया पईया, उखे रहना पया, छिही दिया देनिया पईया, साधिया नसल कुशिया होया, पर फिर भी इना ने सिख राज स्थापत कर दिता, उन उस तो बाद, जदो साधा सिख राज सी, महाराजा रंजी सिंग दे वेले, उस वेले साधी फाज, जो तुनिया दे विच एक मन्नी परमनी फाज सी, बहुत भादर अते बहुत तकड़ी फाज सी, सिख राज दी, बहुत तकड़ी फाज सी, अंगरे जाने हिंदोस्तान ते जदों अटैक कीता हिंदोस्तान नों कबजे वेच कीता ता ए उस वेले बाकी सारा हिंदोस्तान जड़ा अंग्रेजां दे कबजे वेच सी और पंजाब वाल अख ना चक सके अंग्रेज अंग्रेजा ने उस वेले महाराजा रंजी सिंग दे अकाल चलाने तक उडीक कीती के इन अदा राजा जदों मुख जावेगा ता असी कुछ करांगी पंजाब साला बाद हिंदोस्तान पूरे ते राज होन तो बाद पंजाब उते इन अदी कबजा करन दी सोची हुन तुसी ए देखो के पंजाब एक अलग मुलक सी ना के महाराजा रंजी सिंग दे राज ते आउन तो पहला बलके उस तो पहला मी जे तुसी एक वारी एथे रुक के पिछे चात मारिये ता गुरू नानक सहब जी वेड़े गुरू नानक सहब जीतों लेके और गुरू गोविन सिंग जी तक एथे ना ता कोई हिंदू उठया ना लोकल मुसल्मान उठया ना कोई होर उठया एन ना जुल्म होया उसनों रोकन वाले कौन सन इस दा मतलब पंजाब दी तरती सिर्फ ते सिर्फ सिखादी तरती है बेशा के थे कोई भी रह सकता है पर पंजाब तरती सिर्फ सिखादी है सिखादा राज है इस सिखादी अपनी मा है प्रोफेसर पूर्ण सिंग केंदे सन के पंजाब वस्दा गुरां देना थे यह और किसे देना थे नहीं वस्दा आज जी कल बेशक देखो पंजाब देविच ऐ होजे गुर्दवारे स्थापत कीते जा रहे हन जिते शिवजी ती मूर्ती है जिते जिसु मसीधी मूर्ती है ऐ होजे जेडे गुर्दवारे स्थापत कीते जन जा रहे हन ओ आप हमें सनिय दुश्मन जमातावलो होन के एब आए जड़े या बुत पूजक हो जाना, सिखानू एक हिंदुआ दा हिस्सा गरदाने जा रहा है, सिखो, उठो, जागो, ए जो हो रहा है, ए बहुत बुरा हो रहा है, तो अडे इतिहास नू तोड़े आमरोड़े जा रहा है, इस तो बचो, अखा खलो, की तो अनू एहे नह लगदा, की सड़े इतिहास नू तोड़े आमरोड़े जा रहा है, मिलान कुंद्रा, एक लखारी होया, उसने क्या, की जे किसे कौम नो खत्म करना होए, उस दियां तेन चीजां खत्म कर दियां, जान, एक उना दी बोली खत्म कर दीती जावे, एक उना दा सभ्याचार खत जावे और एक उनादा इतिहास अपने कबजे विच कर लिया जावे और उस्तों बाद नमा इतिहास लिख्या जावे आउना लिया पुछता पुल जान गया के असी कौन सन सनु एह चीज हुन बनाई जा रही है तुसी वेखो सिखाने पुखे रहे के जंग्ला विच रहे के एही नारा लायासी राज करेगा खाल सा इस तो बिना कदी होर कोई गल नहीं होई गुरू गोवेंद सिंग जी ने तो अन्नू पता है कि गुर्गद्धी शिरी गुरू गुरू गुरांट साहब नों दिती पर इस विच ए वाक्या पूरा नहीं हुनदा ए गल पूरी नही गुरू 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 गु पंच साथा गुरू है और उधर खाल सा भी गुरू है खाल सा कट तो कट पंच प्यारे जेड़ेया पंच सेंगेया और बाद तो बाद सरबत खाल सा जिमे के जफे मारी कहना है पंच जफे मार ओ तखता ते बैके तो अड़े ते डिक्टेटर्शिप ला रहे है तो अड़े ते फैसले सुनाए जा रहे है पिंडरावाई संत केंदे सं के जेड़ा जथेदार तो अनु लगे के एक सिक पंथ दे वास्ते शिक पंथ दी चरदी कला वास् जफे एहे फैसले नहीं ले रहे है तुसी उननु नहीं मनना तो अड़े मना विच सतकार सिर्फ ओनी देर है जिननी देर जेड़े जथेदार हन ओ फैसला सिक पंथ दी चरदी कला वास्ते ले रहे हन जे सिक पंथ दी टेंदी कला वास्ते एहे फैसले ले जा रहे हन ता इन आनू तुसी नहीं मनना एनानू गदीतों लावी दिता जावे आजकल उन्नी सो चरासीतों बाद जिनने वी मुखी होई हन पामे ओहो अकाल तक साथ दे होई होन पामे होर तक सालां दे होई होन ओ सब खाल साजी ए सरकार दी देन हन सरकार दे कहे ते चल दे हन कोजो नदिया मजबूरिया हो सकती हन के ओ सरकार दे कहे ते चल दे हन शैद उननों करबानी तो डर लगदा है पर एग अल्ला सानू बहुत नीमा लेके जारी हन अजकल जो राजनात सिंग होम मिनिस्टर ओव इंडिया उसने ब्यान दिता के सिखांदी जड़ी दिल्ली दे विच नसल कुशी होई ओ उसने मन लिया के ए नसल कुशी सी पर उस दा एहे मतलब एहे गल उस दा कैन दा मनना सिर्फ एहे है इस तो वद कुझ नहीं के उसने कांगरस नू हेठा लियाउना है कांगरस फिर दुवारा पावर दे विच ना आ जावे इस लएई ओ जोर ला रहा है खाल साजी एह आरेसस दी पॉलिसी है जे कर बीजेपी सिखांदे नाल खड़ी होवे उन सिखांगर जेडियां विक्टिम सिगे 1984 दे उना नू पंच-पंच लख दे चेक दे जा रहे हन सिर्फ ते सिर्फ जेडि बगावत है जेडि सिख इना खिलाव खड़ दे हन उना नू एक एजडि सराल है ए निगल नमास दे ए उपरा ले कर रही है ए चला खेड रही है खाल साजी जे कर एक एण के सिख जेडे हन ओ हिंदुआंदा हिस्सा नई फेर असी मन्ये के ए सिखा वास्ते कुझ कर दे हन RSS, BJP सब एको हन एक की जिमाद हन एक जेडे सिखे दे दो पहलू हन ए सननू निगलना चाओंदे हन ए सननू खाना चाओंदे हन सिखा नू हिंदू बनावना चाओंदे हन जेडे सिख बत्त पूजक नई सिख सिर्फ अकाल पुरुखनू मन्दे हन खाल साजी इस वास्ते तू अननू खाना चाओंदे हन